Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है scrotal calcinosis. मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर scrotal calcinosis क्या होता है। तो scrotal calcinosis का मतलब है कि अगर किसी पर्सन को जेनाइटल एरिया की जो स्किन है वहाँ पे नॉड्यूल्स फॉर्म होने लग जाए, स्क्रोटम एरिया में सिस्ट का फॉर्मेशन होने लग जाता है। इस कंडीशन में पर्सन की जो स्किन है उसमें कैल्सिफिकेशन होता है जिसमें कैल्शियम और फॉस्फोरस जमा होने लग जाता है, जिसके वजह से पिंपल लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म होते हैं। जिस पर्सन को scrotal calcinosis की कंप्लेन होती है उनके ब्लड में कैल्शियम और फॉस्फेट का लेवल बिल्कुल नॉर्मल होता है। तो ये कंडीशन किसी भी एज में हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि ये प्यूबर्टी के बाद स्टार्ट हो सकता है। अब मैं आपको इसके सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी पर्सन को scrotal calcinosis हुआ है तो उसमें आपको क्या-क्या symptoms दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम यही है कि पर्सन की जो स्क्रोटल स्किन है वहाँ पर नॉड्यूल्स फॉर्म होते हैं। पर्सन को सिंगल या फिर मल्टीपल हार्ड नॉड्यूल फॉर्म होने लग जाते हैं, वो किसी भी साइज़ के हो सकते हैं। सबसे पहले नॉड्यूल्स का साइज़ बहुत छोटा होता है, फिर धीरे-धीरे इसका साइज़ बढ़ता है। ये पर्सन को चाइल्डहुड या फिर अर्ली एडल्ट लाइफ में स्टार्ट हो सकता है। जब पर्सन को नॉड्यूल्स बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाते हैं, नॉड्यूल्स का साइज़ बढ़ता है, तो पर्सन का जो नॉड्यूल है वो ब्रेक होता है और उसके अंदर चीज़ी वाइट मटेरियल आउट हो सकता है। गर्मी के टाइम में पर्सन को बहुत ज़्यादा इचिंग होने लग जाती है और डिस्कम्फर्ट भी हो सकता है। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को scrotal calcinosis होने का। तो अब तक इसका कोई भी एग्जैक्ट कॉज नहीं पता कि आखिर ये बीमारी क्यों होती है, लेकिन जेनेटिक में ये रन कर सकता है। अगर आपकी फैमिली में किसी को ये कंडीशन हुआ था तो आपको होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब मैं आपको कुछ Homeopathic मेडिसिन बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप थूजा 30 मेडिसिन, कॉस्टिकम 30 मेडिसिन या फिर आप नाइट्रिक एसिड 30 मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था scrotal calcinosis. मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.